Qtricks, learn, practice, achieve.
Hello everyone, welcome to Qtricks. This is Pranay and today we will be discussing protozoan nutrition. आज हम डिस्कस करेंगे mode of nutrition and osmoregulation in protozoans. तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि जूलॉजी के सेकंड पेपर की क्लासेस हमारी वेबसाइट qtricks.in पे रेगुलर बेसिस पर अपलोड की जाती हैं। आप मेरा कोड प्रणय टेन का यूज करके जूलॉजी के सारे कोर्सेज पे एक एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट भी पा सकते हैं। जूलॉजी के अलावा botany, chemistry, physics, math, commerce के क्लासेस भी हमारी वेबसाइट qtricks.in पे अवेलेबल है। अगर आपको ये लेक्चर कहीं से भी थोड़ी हेल्पफुल लगती है तो please do hit the like button and share it with your friends. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो लेक्चर है वो क्या है, प्रोटोजोअन के modes of nutrition and osmoregulation. तो पहले हम जानते हैं मोड्स ऑफ nutrition. तो nutrition क्या होता है? Nutrition मीन्स कॉमनली nutrition को हम, nutrition मतलब क्या कहते हैं हम, जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट होती है बॉडी के न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट, उसके कहते हैं न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट की फुलफिलमेंट, फुलफिल। अब जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट होता है उसका फुलफिलमेंट कैसे होता है? ईटिंग फूड, ईटिंग फूड, ठीक है। अब फूड जब हम बात कर रहे होते हैं, ठीक है, फूड क्या होता है नॉर्मली, क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है बॉडी में, किसी भी बॉडी में। अब जब हम बोलते हैं कि यहाँ पे mode of nutrition, mode of nutrition, अब मतलब क्या है कि जो ये फूड ईटिंग है इसके डिफरेंट डिफरेंट मोड्स होते हैं, ठीक है। हर ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट डिफरेंट मोड्स होते हैं जिसके थ्रू क्या करते हैं ये अपना फूड क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो ईच इंडिविजुअल, या फिर हम बात करें each protozoa has their unique unique set of features to obtaining their food. तो अगर हम बात करते हैं मोड ऑफ nutrition, तो टाइप्स ऑफ फूड के अकॉर्डिंग अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो फर्स्ट है क्या, इनका फूड टाइप क्या होता है, सबसे पहला holozoic. Holozoic are those which which can be called as carnivorous, मतलब ये अदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट रहते हैं, यानी कि ये solid and complex organic food materials को कंज्यूम करते हैं। सेकंड है हमारा holophytic. Holophytic are simply are those which which have chloroplast और chromatophores and these are photosynthetic in nature, ठीक है। मतलब इनको क्या कहते हैं, ये डायरेक्ट सनलाइट में carbon dioxide, H two O and photon से क्या कहते हैं, ये ग्लूकोज अपना खुद का फूड क्या कहते हैं कन्वर्ट करते हैं, बनाते हैं। थर्ड अगर हम बात करते हैं तो थर्ड क्या हो जाता है हमारा, एक unique feature of protozoan, this is pinocytosis.
अब pinocytosis is, pinocytosis mean cell drinking, cell वो जो क्या कहते हैं जिनके एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में क्या कहते हैं न्यूट्रिएंट्स ना, छोटे छोटे न्यूट्रिएंट्स ना पार्टिकल में उनमें घुले होते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में डिसॉल्व होते हैं। तो क्या कहते हैं अपने एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड को अपनी बॉडी में क्या कहते हैं वो इंजेस्ट करते हैं और उसको क्या कहते हैं, ये इनका प्रोसेस क्या होता है, इनवेजिनेशन के थ्रू अपने बॉडी में इसको इंजेस्ट करते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं पाइनोसाइटोसिस या फिर सेल ड्रिंकिंग। ओके, हम इसके बारे में थोड़ा डिस्कस डिटेल में करेंगे, बट डिटेल में पढ़ने से पहले थोड़ा भी ऐसे जानकारी ले लेते हैं। तो पाइनोसाइटोसिस के बाद हमारा क्या है, saprozoic. Now saprozoic mode of nutrition by means this is uh, this is kind of osmotrophic, osmotrophic mode of nutrition. Osmotrophic mode of nutrition mean मतलब क्या है कि ये अपने सराउंडिंग के एरिया से न्यूट्रिएंट्स को ऑस्मोसिस के थ्रू अपनी बॉडी में इंगल्फ करता है, मतलब अपने न्यूट्रिएंट के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए ऑस्मोसिस के प्रोसेस पे डिपेंडेंट रहता है। तो सेप्रोजोइक का दोष, और ये एक इन पे फीड अप करता है, ये डेड एंड डिकेइंग जो मटेरियल है, एनिमल प्लांट, एनिमल है, प्लांट हो गए, उनका ऑर्गन जो डिकम्पोजिंग जो हो रहे हैं, उन पे क्या करता है, जो डिजॉल्व होते हैं आउटर एरिया में। ऑस्मोसिस कहाँ होती है, नॉर्मली वाटर में, वाटर जो क्या कहते हैं लिक्विड, लिक्विड सराउंडिंग में होती है, तो उनसे उनसे क्या करता है ये ऑस्मोसिस के थ्रू अपने न्यूट्रिएंट के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है, ठीक है। देन फिफ्थ है हमारा, इनका जो मेन फूड क्या होता है, डेड एंड डिकेइंग मैटर की बात कर रहे होते हैं हम, ठीक है। फिफ्थ है हमारा पैरासाइटिक। पैरासाइटिक का those which is commonly parasites. Parasitic mode किन में होता है, पैरासाइट्स में। पैरासाइट मतलब क्या है कि ये होस्ट के ऊपर डिपेंडेंट रहता है। वैसे अदर ऊपर में बात करें तो ये किसी होस्ट पे डिपेंडेंट नहीं है, बट पैरासाइटिक मतलब क्या है कि ये होस्ट पे डिपेंडेंट रहता है। इनका जो फूड होता है वो पैरासाइट मतलब क्या है, ये अदर ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट रहता है टोटली, ठीक है। उसके फूड ऑर्गन, उसके फूड मैकेन, उसके कहते हैं जो फूड मशीनरी है उस पर डिपेंडेंट रहता है पैरासाइटिक। और ये कहते हैं pathogenic, sometime they are disease causing भी होते हैं, ठीक। सिक्स्थ क्या है हमारा, मिक्सोट्रॉफिक। अब मिक्सोट्रॉफिक क्या है कि ये एक टाइम पे, मिक्सोट्रॉफिक कोई सिंपल मोड नहीं है, ये क्या है, क्या कहते हैं, mixture of more than one mode, ठीक है। अगर कोई protozoa एक टाइम पे एक से ज्यादा मोड ऑफ nutrition यूज कर रहा है तो वो किन कैटेगरी में आते हैं, मिक्सोट्रॉफिक। यानी कि अगर कोई protozoa, कलर चेंज करें तो थोड़ा ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, अगर कोई protozoa होलोजोइक मोड से भी होलोजोइक मोड ऑफ nutrition भी यूटिलाइज कर रहा है एंड उसके साथ साथ वो क्या कहते हैं सेप्रोजोइक मोड ऑफ nutrition भी यूटिलाइज कर रहा है, तो क्या हो गया, ये एक एक टाइम पे अपने न्यूट्रिएंट के रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए एक से ज्यादा मोड ऑफ nutrition का यूज करता है, तो उसको क्या कहते हैं हम, मिक्सोट्रॉफिक, ठीक है। जरूरी नहीं दो ही करे, क्या कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि ये पिनोसाइटिस का भी यूज कर रहा है, ठीक। समटाइम्स क्या होता है, ये होलोजोइक भी होते हैं, होलोफाइटिक भी होते हैं, ठीक। कभी कभी इनमें सिम्बायोटिक रिलेशनशिप भी आता है, तो हम आगे इसको थोड़ा डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो अभी स्टार्ट करते हैं हम, सबसे थोड़ा तो इसको थोड़ा ज़्यादा अच्छे से जान लेते हैं। होलोजोइक मोड ऑफ nutrition क्या होता है, ठीक है। तो होलोजोइक मोड ऑफ nutrition में क्या होता है, These are normally जो ये क्या होते हैं, मोस्ट ऑफ द प्रोटोजोन्स होते हैं ना, ये क्या होते हैं हमारे यूनिसेलुलर सेल बॉडी होती है और ये क्या होता है अदर ऑर्गेनिज्म पे ज्यादा डिपेंडेंट रहते हैं, ठीक है। ये एनिमल किंगडम में आते हैं तो इनमें क्या कहते हैं क्लोरोप्लास्ट ना बहुत रेयरली, बहुत कम मिलता है, कम ऐसे प्रोटोजोन्स है जिनमें क्या कहते हैं क्लोरोप्लास्ट अवेलेबल होते हैं। तो होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है कि जो जिनमें क्लोरोप्लास्ट या फिर क्रोमेटाफोर नहीं होता है, ये इनमें क्या कहते हैं, ये मोस्टली कार्निवोर्स होते हैं, फिर अदर ऑर्गेनिज्म को पे डिपेंडेंट रहते हैं अपने फूड के लिए, अदर ऑर्गेनिज्म को हंट करते हैं, हंटर्स होते हैं, सिंपल सी बात है, कार्निवोर्स होते हैं, ठीक है। लाइक ये bacteria, other protozoans, small rotifers, diatoms को क्या कहते हैं ये उन पे फिटअप करते हैं, ठीक। तो अगर हम इसको एक कॉमन सीधी सीधी बात करें तो most proto most of the protozoa derive nutrition by ingesting solid and complex organic food materials, ठीक है। तो ये क्या करते हैं अपने solid and complex organic food materials को अपनी बॉडी में इंजेस्ट करते हैं और इस मोड को क्या कहते हैं होलोजोइक और zootropic mode of nutrition, and this mostly occurs through phagocytosis. अब फैगोसाइटोसिस क्या होती है, ये काफी एक कॉमन सी बात है कि फैगोसाइटोसिस क्या होता है, सेल ईटिंग। हम फैगोसाइटोसिस मतलब क्या होता है सेल ईटिंग। तो सेल क्या करता है, एक कॉमन एक सेल है, ठीक है, हम फेगोसाइटोसिस की बात कर रहे हैं, तो उसका न्यूक्लियस हो गया। अब इसके सराउंडिंग में इसका एक कोई दूसरा क्या कहते हैं हम बैक्टीरिया बात कर रहे होते हैं, कोई एक ऑर्गेनिज्म है। तो जब ये इसके रिसेप्टर, इसके इसके पूरी बॉडी पे रिसेप्टर लगे होते हैं, जब इसके रिसेप्टर को क्या कहते हैं पता चलता है कि यहाँ पे सराउंडिंग में इसके कुछ है, कोई ऑर्गेनिज्म है, तो तो ये क्या करता है, नहीं में अगर बात करें तो ये करता है अपने सूडोपोडिया को ऐसे क्या करता है ये आगे बढ़ा देता है और यहाँ से क्या करता है ये थोड़ा सा इन्वेजिनेट हो जाता है, ये एरिया इधर को स्ट्रेच आउट हो जाता है और ये बाहर को फैल जाता है और यहाँ पे इस इस डायरेक्शन में क्या होता है स्ट्रेच आउट होता है और ये पूरी बॉडी को क्या कहते हैं ऐसे करके ये पूरे अपने को इनगल्फ कर लेता है, ठीक है। तो समझ लीजिए यहाँ पे ये हमारा बॉडी है, ठीक है, पहले ऐसा था, तो जैसे ही इनको क्या पता चला कि कहते हैं बाहर एक फूड है, तो क्या कि ये सीधा से इन्होंने क्या कहते उसको अपने अंदर इनगल्फ कर लिया और ये फिर क्या फिर क्या होता है, तो अगर इसके बाद का नेक्स्ट स्टेप बताएं या फिर समझे तो कुछ ऐसा होता है कि नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि यहाँ से ये दोनों चीजें ना, ये ये दोनों लाइनें मिल जाती हैं, ये दोनों को दोनों प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये मिल जाते हैं और यहाँ से रप्चर है फिर बस्ट आउट हो जाता है, ठीक है। और फिर क्या होता है ये यहाँ पे एक इंडिविजुअल प्लाज्मा मेम्ब्रेन का सर्कल बन जाता है और ये पूरी बॉडी एक होल बन जाती है। तो यहाँ पे हो गया और एक ये हमारा इंडिविजुअल और ये बीच में हमारा वो ऑर्गेनिज्म या फिर हमारा प्रे रह जाता है। अब ये प्रे जिस जिस गोल या फिर जिस सर्कुलर फ्रेम में है इसको कहते हैं हम एंडोसोम, क्योंकि ये प्रोसेस हम फेगोसाइटोसिस के दौरान या फिर फेगोसाइटोसिस के ड्यूरिंग पढ़ रहे हैं, तो इस एंडोसोम को क्या कहते हैं हम, फेगोसोम। ओके, तो ये क्या हुआ, फेगोसोम। तो जनरली आपको फेगोसाइटोसिस समझ में आ गई कि इनमें क्या होता है, सिंपल सा एनगल्फ करता है आउटर एरिया के चीजों को, ठीक। नेक्स्ट क्या है कि जो इनका फूड क्या क्या होता है, तो इनका फूड क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे बैक्टीरिया हो गए, डाइटम्स हो गए, रोटिफर्स हो गए, क्रुस्टेशियन लार्वे हो गए, फिर ये अदर प्रोटोजोन्स तक को भी क्या कहते हैं, उन पे भी ये फीड करता है। Algae and small fragment of large animal and plants पे भी ये क्या करता है, फीड करता है। अब इनके जो क्या कहते हैं, जब ये फूड इंजेस्ट करता है तो इनके कुछ पाथवेज होते हैं, क्योंकि ये कार्निवोर्स होते हैं, बट ये सिंगल यूनिसेलुलर सेल बॉडी होने के कारण इनके बॉडी में भी हमारी तरह डिफरेंट स्टेप्स होते हैं उस फूड को क्या कहते हैं यूटिलाइज करने के लिए, अपनी एनर्जी के अंदर बदलने के लिए ये क्या कहते हैं इनके अंदर डिफरेंट स्टेप्स होते हैं। तो those are steps like first ingestion होता है फूड का, डाइजेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है, एसिमिलेशन होता है एंड इजेशन होता है। अब एक थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं ये प्रोसेसेस क्या होती है। तो ये एक अमीबा है, ठीक है, हमने अभी थोड़ी देर पहले क्या कहते हैं यहाँ पे एक फेगोसाइटोसिस पढ़ी है, और ये उसका न्यूक्लियस है, थोड़ा छोटा बना है ताकि जल्दी जल्दी बन जाए। ओके, तो ये उसका न्यूक्लियस है। अब इसके आउटर एरिया में यहाँ पे फूड पार्टिकल है, ठीक, आउटर एरिया में यहाँ पे क्या है, इसका फूड पार्टिकल है। अब क्या होता है, जब इसके रिसेप्टर को पता चलता है कि यहाँ पे क्या है इसका फूड पार्टिकल है, तो ये क्या करता है, सूडोपोडियल, अपने सूडोपोडिया क्या कहते हैं, अपने आप को सूडोपोडिया निकालता है, ठीक है, अपने अपने सेल मेम्ब्रेन को स्ट्रेच आउट करके ये सूडोपोडियल मूवमेंट दिखाता है और उसको क्या कहते हैं, अपने सराउंडिंग में, अपने अंदर उसको इनगल्फ कर लेता है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप कुछ कुछ ऐसा होता है, अगर हम बात करें, ठीक है, ये हमारा न्यूक्लियस हो गया और ये हमारा फूड मटेरियल हो गया, ठीक। अब ये फूड मटेरियल और ये जो है, ये जो दो चीजें हैं, ये क्या है हमारा स्यूडोपोडिया। हमने लोकोमोशन में पढ़ा था, अगर आपने नहीं पढ़ा है वो लोकोमोशन का, लोकोमोशन वाली वीडियो नहीं देखी तो उसमें आप, आप जाके देखिए, इससे लास्ट वाला लेक्चर वही है, तो आपको पता चलेगा स्यूडोपोडिया किस लिए यूज होता है। बाकी मोस्टली सबको पता ही होता है कि स्यूडोपोडिया किस काम के लिए यूज होता है। तो स्यूडोपोडिया क्या होता है, लोकोमोशन के अलावा क्या होता है, फूड इनगल्फिंग, इनगल्फिंग के लिए भी काम आता है, ठीक है। तो क्या हुआ, ये इन्होंने इसको सराउंड कर लिया। अब ये दो एरिया है ना, अब ये सिग्नलिंग रिसेप्टर क्या करते हैं, एक दूसरे से चिपक जाते हैं और ये क्या कहते हैं, इस एरिया को, इसको कहते हैं सेपरेट स्फीयर में बदल देते हैं, ठीक है।
सेपरेट स्फीयर में भर लेते हैं, और ये क्या बन जाता है, कुछ ऐसा बन जाता है। और ये पूरा प्रोसेस क्या हुआ, इस पूरे प्रोसेस को क्या कहेंगे हम, इंजेशन ऑफ फूड, ठीक है। तो यहाँ तक क्या था हमारा, ये क्या है हमारा इंजेशन, ठीक है, ingestion of food, ingestion of food. अब नेक्स्ट है हमारा, जब ये फूड इंजेस्ट हो जाता है, अब जब ये एंडोसोम में, अब फेगोसाइटिस के थ्रू आया, तो जब ये एंडोसोम में क्या कहते हैं कवर हो गया, अब एंडोसोम क्या करता है, इसका डाइजेशन करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, डाइजेशन। तो डाइजेशन में क्या होता है, जो, जो लार्ज मॉलिक्यूल है उनका क्या कहते हैं ब्रेकडाउन होता है स्मॉलर स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में, ठीक है। तो लार्ज मॉलिक्यूल का क्या होता है, यहाँ पे ब्रेकडाउन होता है। ये हमारा न्यूक्लियस है और इसके अंदर एसिड्स आए, ठीक है, डिफरेंट एसिड्स है जो, ठीक है, मोस्टली एच सी एल वगैरह होते हैं, जो क्या कहते हैं इसमें इसका ब्रेकडाउन करते हैं, जो लार्ज पार्टिकल उसको क्या कहते हैं डिसॉल्व कर देते हैं, ठीक। तो अब ये क्या कहते हैं, इसके अंदर इसका क्या हो गया, डाइजेशन हो गया, ठीक है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, कि breakdown of large molecule into smaller molecule, this are this process is digestion of food, ठीक है। अब क्या है कि जब डाइजेशन हो जाता है तो कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ पार्टिकल जिनको क्या कहते हैं सेल डाइजेस्ट नहीं कर पाती है, protozoa क्या कहते हैं उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाती है, तो उन पार्टिकल्स को क्या कहते हैं इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल्स, ठीक है। तो अब इसके बाद दो प्रोसेस होती हैं, ठीक है। अब देखिए सेल मूव करती है, आपको सबसे पहले एक बात बता दूं कि सेल क्या करता है, जो protozoa है वो धीरे-धीरे मूवमेंट शुरू कर रही होती है। तो नॉर्मली अगर हम बात करें तो सब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद यहाँ पे सेल मूव आउट हो जाती है और मूव आउट होने के बाद एक प्रोसेस आता है, एक साथ होता है दोनों चीजें, ठीक है। अगर हम बात करें तो दो प्रोसेस आती है, एक होता है इजेशन और एक होता है एसिमिलेशन ऑफ फूड मटेरियल, ठीक है। तो दो चीजें एक साथ होती है। इजेशन में क्या होता है कि यहाँ से इजेशन हुआ, ठीक है, इजेशन मतलब क्या है, यहाँ से निकल गया, ठीक है, इजेशन।
of indigestible food. Okay, तो इजेशन ऑफ इनडाइजेस्टेबल फूड की बात करें, देखो इजेशन और एक्सक्रीशन दोनों अलग अलग टर्म्स है, याद रखना। इजेशन मतलब क्या होता है कि इनमें उस फूड पार्टिकल्स को बाहर फेंक देते हैं जिनको क्या कहते हैं, जिनका ब्रेकडाउन पॉसिबल नहीं है उस protozoa उस सेल के द्वारा, ठीक है। और एक्सक्रीशन में क्या होता है, ये डाइजेशन के बाद जो यूटिलाइजेशन होता है, एसिमिलेशन के टाइम यूटिलाइजेशन होता है, तो यूटिलाइजेशन के बाद सेल जो बाई प्रोडक्ट्स बनाते हैं, ठीक है, जैसे यूरिया, CO2, O2, तो उनको उनका कहते हैं, उनको जब वो बाहर फेंकते हैं, उनको जब बाहर वो निकालते हैं अपनी सेल बॉडी से, तो वो क्या हुआ, एक्सक्रीशन, ठीक है। तो जब इजेक्शन, जब इजेक्शन होता है बाई प्रोडक्ट का, तो वो, वो प्रोसेस कहलाते हैं क्या, एक्सक्रीशन। जब इजेक्शन होता है इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल का, तो वो क्या कहलाता है, इजेशन, ठीक। तो यहाँ पे जो प्रोसेस है वो क्या हुआ, एक इजेशन हुआ इनडाइजेस्टेबल फूड का। अब देखो यहाँ पे थोड़ा समझना आप, यहाँ पे थोड़ा सा आपको थोड़ा मैं डिटेल में समझा देता हूँ कि इजेशन किस कैसे, इजेशन का प्रोसेस कैसा होता है। तो इजेशन में सपोज यहाँ पे ये सेल है, ठीक है, इसको इससे सेपरेट समझ लेना अभी थोड़ा, और ये हमारा क्या है, हमारा इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल है, ठीक ठीक। अब क्या करता है, ये सेल इधर को मूव करता है, ठीक। जब ये सेल इधर को मूव करता है तो इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल ये क्या करते हैं, उसी जगह पे रहते हैं, बट जब सेल आगे बढ़ जाता है तो वो अपने आप पीछे छूट जाता है, ठीक। तो क्या होता है यहाँ पे, यहाँ से सिंपल सी बात करें कि सेल अपना कुछ एक्स्ट्रा फोर्स यूज नहीं करता है, वो बस आगे बढ़ जाता है। जो इनडाइजेस्टेबल हैवी पार्टिकल्स हैं, इनडाइजेस्टेबल पार्टिकल्स हैं, वो क्या करते हैं, पीछे छूट जाते हैं, उनको क्या कहते हैं, स्वाइप अवे हो जाता है वो, ठीक। तो कुछ इस तरीके से जब यहाँ पे मूवमेंट होता है तो यहाँ पे क्या कहते हैं, सारे के सारे पूरी बॉडी आगे बढ़ जाती है, यहाँ पे पूरी बॉडी आगे बढ़ जाती है, बट ये जो फूड पार्टिकल्स है ये यहाँ पे पीछे छूट जाते हैं, ठीक। तो ये प्रोसेस क्या होता है, Egestion of indigestible food particles. अब हम ये उसकी बात कर रहे होते हैं जिनमें क्या कहते हैं कि पेलिकल लेयर नहीं होती है। आपको याद है पेलिकल लेयर हमने स्ट्रक्चर में पढ़ा था। तो पेलिकल लेयर क्या होता है, एक सॉफ्ट रिजिड टाइप ऑफ क्या कहते हैं लेयर होती है जो क्या कहते हैं सेल मेम्ब्रेन के आउटर लेयर पे लगी होती है, ठीक है। तो सेल मेम्ब्रेन के आउटर लेयर पे ये होने के कारण क्या होता है, ये थोड़ी सी, अब देखिए हार्ड नहीं होती है, बट ये क्या होता है कुछ जिलेटिनस सॉफ्ट बॉडीड, बट ये प्रोटेक्ट करती है सेल को, ठीक, सेल वॉल के। अब ये जो प्रोसेस है ये उनमें होता है जिनमें क्या कहते हैं नॉर्मली सेल मेम्ब्रेन ही होते हैं, पेलिकल लेयर नहीं होती है। पेलिकल लेयर किनमें होती है, पैरामीशियम, इसके कॉमन एग्जांपल। तो पेलिकल लेयर जिनमें होता है उनमें क्या होता है, इनमें क्या होता है, ये सेल पीछे छूट जाता है, मतलब जो फूड है वो पीछे छूट जाता है, इंडाइजेस्टेबल फूड है। बट जिनमें पेलिकल लेयर होती है उनमें क्या होता है, अगर मैं बात करूँ पैरामीशियम की या फिर जिनमें पेलिकल लेयर होती है, ठीक है, ये सपोज कर लीजिए पेलिकल लेयर है, ठीक है, तो पेलिकल लेयर क्या होता है, तो सबसे पहले यहाँ पे आता है जो फूड पार्टिकल है, ये हमारा फूड पार्टिकल है, ठीक है। तो जब फूड पार्टिकल यहाँ पे आता है, अब ये हमारा न्यूक्लियस हो गया, जो फूड पार्टिकल अब इसमें भी आगे बढ़ने का फिनोमिना है, ठीक है। जब ये आगे बढ़ता है तो क्या कहते हैं, अब इसमें ना ये इनको वेसिकल्स, ये वेसिकल्स में बंदे होते हैं, इनमें वेसिकल की बात नहीं कर रहे थे हम, ठीक है, ये कहते हैं अपने आप पीछे छूट जाते हैं, बट इनमें क्या होता है, इनमें वेसिकल्स के थ्रू इनको बाहर फेंका जाता है जब पेलिकल लेयर की बात कर रहे होते हैं, ठीक है, क्योंकि पेलिकल लेयर थोड़ी सी हार्ड होती है as compare to the plasma membrane. तो क्या होता है, ये ये इस पेलिकल लेयर को बस्ट आउट करना पड़ता है, और बेस्ट आउट बस्ट आउट के लिए इसमें क्या कहते हैं, एनर्जी ज़्यादा रिक्वायर होती है, और फिर उसको रिपेयर करने के लिए और ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो जो उनमें पेलिकल लेयर होती है उनमें इजेशन कैसे होता है, बस्ट आउट होता है, एनर्जी का ज़्यादा यूटिलाइजेशन होता है, ज़्यादा यूज होता है। बट जिनमें पेलिकल लेयर नहीं होती है उनमें कहते हैं सिंपली जो इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल है वो पीछे छूट जाते हैं, पीछे रह जाते हैं। ओके, यहाँ तक समझ गया। नेक्स्ट क्या है हमारा, अब इजेशन हमने समझ गया, इजेशन हम समझ गए कि ये जो इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल है वो पीछे छूट जाता है। अब इजेशन के बाद क्या होता है, एसिमिलेशन। एसिमिलेशन मतलब क्या हुआ, अब ये जो प्रोसेस है, अब इधर जो निकल गया, जो बाहर निकल गया वो क्या हुआ, इजेशन हुआ। अब जो ये प्रोसेस आगे बढ़ के आ गई, इसमें क्या हुआ, हमारा फूड पार्टिकल छोटे छोटे वेसिकल्स में उनका पूरा का पूरा। अब देखिए जो हमने जो फूड इनगल्फ करा है, ठीक है, उनमें जो जो प्रोटीन है, अब देखिए एचसीएल से क्या हुआ, उनको हमने जो डाइजेस्टिव एसिड है उससे क्या करा, उसको छोटे छोटे पार्ट में चॉप कर दिया हमने, बट अभी वो यूटिलाइजेशन नहीं हो सकता ना, अभी उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन करने के लिए उसको कहते हैं परफेक्ट शेप देना पड़ेगा ताकि हम उसको खा सके। सपोज कि जैसे कि हम नॉर्मली पालक लाते हैं तो पालक को ऐसे रॉ नहीं खा सकते ना, पालक लेके आए हैं, ठीक है, बस उसको पकाते हैं। तो सेम प्रोसेस यहीं पे भी है कि जब डाइजेशन हो जाता है, डाइजेशन के बाद जब फूड पार्टिकल का चॉप आउट हो जाता है, तो अब उनको क्या कहते हैं, उस रूप में बनाना कि सेल उसको क्या कहते हैं कंज्यूम कर सके, सेल सेल उसका यूटिलाइजेशन कर सके, उसको क्या कहते हैं हम एसिमिलेशन। उस प्रोसेस को कहते हैं एसिमिलेशन। या फिर क्या होता है, जो फूड है उसका यूटिलाइजेशन होता है इनमें, ठीक। यूटिलाइजेशन में क्या होता है, जो फूड पार्टिकल है उसको क्या कहते हैं प्रॉपर, अब उन पार्टिकल्स में उनको यूटिलाइज का फिर एसिमिलेट करते हैं जिनमें क्या कहते हैं सेल उनको यूज कर सके, यूटिलाइज कर सके, ठीक है। तो इस प्रोसेस को क्या क्या कहते हैं, एसिमिलेशन ऑफ फूड, और इनको क्या कहते हैं, ट्रांसफर किया जाता है to their target organ, target organ या फिर टारगेट बॉडी पार्ट, तो या फिर टारगेट कंपार्टमेंट। लाइक कि अगर कुछ, कुछ को गोल-, गोल्गी बॉडी में चाहिए तो गोल्गी बॉडी में, जिनको ईआर में भेजना है उनको ईआर में भेज दो, जिनको लाइसोसोम में भेजना है उनको लाइसोसोम में भेज दो, ठीक। जब ये एसिमिलेशन हो जाता है, जिनको न्यूक्लियस में भेजना है उनको न्यूक्लियस में भेज दिया हमने, ठीक है। फिर कहीं पे रिलीज टाइम होता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे चाहिए तो उनको प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे भेज दो। जब ये एसिमिलेशन हो जाता है फूड के पार्टिकल्स का, अब क्या होता है इसके बाद इनका, अब एसिमिलेशन मतलब यूटिलाइज कर दिया हमने आप इसको, ठीक है। जब यूटिलाइज हो जाता है तो सेल रिमेन रहता है यहाँ पे, सेल को तो फिर से खाना खाना है ना, तो सेल क्या करता है, जब ये यूटिलाइज हो जाता है तो इसके अंदर जो एक्सेस, अब जो यूटिलाइजेशन के बाद जब हमने उसको चॉप किया, जब उनको हम, हमने उनको परफेक्ट शेप दिया कि अब वो उसको यूटिलाइज कर सकता है सेल, तो उसके बाद उसका बाई प्रोडक्ट निकलता है। जब उनका मेटा जब परफेक्ट फॉर्म में आता है तो उनका फिर क्या होता है, जब आ, उन, आ, उनका क्या कहते हैं बाई प्रोडक्ट निकलते हैं। And those by products are क्या क्या होते हैं, CO2, sometime O2, then there is photosynthetic वालों में आपको O2 मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है, CO2, O2, then क्या है हमारा यूरिया। तो these are by products. और इस प्रोसेस को कहते हैं हम क्या, इस प्रोसेस को कहते हैं हम एक्सक्रीशन। समझ में आ गया एक्सक्रीशन और इजेशन में, इजेशन और एक्सक्रीशन में डिफरेंस समझ में आ गया आपको? ठीक है। तो जो प्रोसेस है वो क्या है, सबसे पहले इंजेशन हुआ, फिर उसका डाइजेशन हुआ फूड का, फिर देन क्या हुआ, इजेशन हुआ, जिन जिन फूड को अनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल्स थे उनको क्या कहते हैं, उनका इजेशन हो गया। और जो फूड जिनका क्या कहते हैं यूटिलाइज कर सकते थे उनका क्या कहते हैं, उनका एसिमिलेशन हुआ। एसिमिलेशन के बाद क्या हुआ, बाई प्रोडक्ट बने, उन बाई प्रोडक्ट को क्या कहते हैं एक्सक्रीशन के थ्रू बॉडी से क्या कहते हैं एक्सपेल आउट कर दिया गया। तो ये पूरा का प्रोसेस किसमें होता है, होलोजोइक, ठीक है, steps in holozoic mode of nutrition. Normal holozoic mode of nutrition में क्या होता है, सिंपल ये सारे के सारे मोड हैं। तो first mode ingestion, second mode digestion, third mode हम थर्ड मोड क्या होता है एसिमिलेशन, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है इजेशन, और फिर क्या होता है एक्सक्रीशन। अब एक आपने इससे पहले, हमने इससे पहले में क्या पढ़ा था, एक एक मोड है, एक फिर एक पॉइंट है जिसको कहते हैं एब्जॉर्प्शन, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन क्या होता है, जब ये सेल, सॉरी जब ये यहाँ पे डाइजेशन हो गया, अब ये एंडोसोम में रहता है, तो एंडोसोम में रहने के बाद इनमें से क्या कहते हैं, जो यूटिलाइज कर सकते हैं जिन पार्ट को, उनका कहते हैं एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है। तो कॉमन सी बात है, उनका कहते हैं एब्जॉर्प्शन होता है उन ऑर्गन के थ्रू जो उसका यूटिलाइज करेंगे, ठीक है, जो उनको यूज करेंगे, ठीक। तो जैसे ही वो यूज करेंगे तो क्या होता है, उस प्रोसेस को कहते हैं, जब बाहर निकल जाते हैं इस एंडोसोम से साइटोसोल में, जब वो अपने अपने डेफिनेटिव पाथवेज के लिए निकल जाते हैं, तो वो क्या होते हैं हमारे इस प्रोसेस को, सिर्फ और सिर्फ इस निकलने के प्रोसेस को कहते हैं हम एब्जॉर्प्शन। निकलने के बाद जब ये टारगेट को जाता है तो वो क्या हुआ हमारा एसिमिलेशन। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, निकलने के प्रोसेस को कहते हैं एब्जॉर्प्शन, जब निकल के टारगेट तक पहुँचता है उसको क्या कहते हैं हम एसिमिलेशन। और एसिमिलेशन में क्या होता है, उनका जो परफेक्ट फॉर्म आ जाता है ताकि वो सेल उसको यूटिलाइज कर सके, ठीक है। यहाँ तक हम समझ गए। इसके बाद हमारा क्या है, पाइनोसाइटोसिस। अब देखिए इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, होलोसाइट, होलोजोइक, अब क्या है पिनोसाइटोसिस या फिर पाइनोसाइटोसिस, जो भी हम बात करें। पाइनोसाइटोसिस मतलब क्या होता है, सेल ड्रिंकिंग, ठीक है। ये मोस्टली क्या होता है, उन सेल्स में होता है, फिर उन प्रोटोजोन्स में होता है जिनके सराउंडिंग में क्या होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होती है, और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में क्या होता है, स्मॉल या फिर tiny molecules of nutrients available होते हैं, ठीक। तो पाइनोसाइटोसिस और pinocytosis is a type of endocytosis. Endocytosis से पहले हमने कौन सा एंडोसाइटोसिस पढ़ा था, फैगोसाइटोसिस पढ़ी थी, ठीक है। तो pinocytosis and endo and phagocytosis are kind same type है कि ये मतलब सेल के अंदर ट्रेवल करता है। एंडोसाइटोसिस में क्या होता है कि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड में ट्रेवलिंग, इसको क्या कहते हैं हम एंडोसाइटोसिस। एक होती है एक्सोसाइटोसिस, इसमें क्या होता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड से एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में ट्रांसफर, इसको क्या कहते हैं हम एक्सोसाइटोसिस। मतलब एक्सो मतलब बाहर निकालना, एंडो मतलब सेल के अंदर लेना, ठीक है। Then pinocytosis is a type of endocytosis in which small particle suspended in the extracellular fluid, ठीक है। मतलब क्या है, in which small particle suspended in the extracellular fluid are moved into the cell through pores formed in cell membrane, ठीक है। तो जो एंडोसाइटोसिस की प्रोसेस होती है, जो सेल ड्रिंकिंग की प्रोसेस होती है, वो किसके थ्रू होती है, सेल मेम्ब्रेन पे पोर्स बनने के कारण होता है। सेल मेम्ब्रेन में पोर्स बनता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में जो सस्पेंडेड स्मॉल फूड पार्टिकल्स है वो सेल के अंदर एंटर करते हैं and then they convert into channel के थ्रू आते हैं जिसको कहते हैं पिनोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिक चैनल। और उस चैनल के एंड पे क्या कहते हैं, जब टर्मिनल एंड आता है वहां पे क्या होता है, छोटे छोटे गोले या फिर छोटे छोटे स्फीयर्स जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पार्ट से बने होते हैं वो उनमें क्या कहते हैं, बंद हो जाते हैं, या उन पार्टिकल्स को क्या कहते हैं, पिनोसाइटोसोम, लाइक फेगोसोम, ठीक है, या फिर पिनोसोम फिर बोल सकते हैं हम उसको। This method also called as cell drinking. Cell drinking इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये लिक्विड को इनगल्फ करते हैं। अब फेगोसाइटोसिस में हम लिक्विड की बात नहीं कर रहे, वो क्या कहते हैं, वो किसी अदर ऑर्गेनिज्म को क्या कहते हैं, एनगल्फ करते हैं, बट इसमें क्या कहते हैं, सिंपल लिक्विड ही एनगल्फ करता है, ठीक। और इसका प्रोसेस क्या होता है, इनवेजिनेशन के थ्रू, मतलब सेल सरफेस कहता है इनवेजिनेट होती है, ठीक। नेक्स्ट कहते हैं process of pinocytosis deal with the movement of a large number of tiny molecules through a fluid, which is why it is also called endocytosis, fluid endocytosis और बल्क फेज एंडोसाइटोसिस। अब देखिए फ्लूइड एंडोसाइटोसिस क्यों कहते हैं, ये तो समझ में आ गया क्योंकि ये फ्लूइड का इसका एंडोसाइटोसिस होता है, फ्लूइड को क्या कहते हैं, इंगल्फ करते हैं। बट बल्क फेज का मतलब इसलिए होता है क्योंकि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, जो फूड पार्टिकल्स होते हैं, वो क्या होते हैं, स्मॉल बहुत टाइनी होते हैं बट लार्ज अमाउंट में होते हैं, ठीक है, मतलब उनमें कहते हैं बल्क होता है, वो, वो ढेर सारे होते हैं, ठीक है, तो इसलिए उनको कहते हैं बल्क रूप में होते हैं वो, तो इसलिए उनको कहते हैं बल्क फेज, इसलिए कहते हैं। और एंडोसाइटोसिस तो कॉमन सी बात है, हमको पता है। तो इसका थोड़ा सा प्रोसेस हम थोड़ा डायग्राम से समझ लेते हैं। तो इनमें क्या होता है, सबसे पहले सेल मेम्ब्रेन है ये हमारा, ठीक है, ये हमारा सेल मेम्ब्रेन है, इस पे क्या बनाया गया है, पोर बन गया, ठीक है, इस पे बन गया हमारा पोर। अब पोर बनने के बाद इसके अंदर से क्या हुआ, आउटर एरिया में जो लिक्विड है, लिक्विड में जो हमारे जो आउटर एरिया में हमारा लिक्विड है उसमें क्या है, फूड पार्टिकल्स डिसॉल्व है। अब वो इस लिक्विड के थ्रू अंदर एंटर करते हैं सेल बॉडी में, and the at the end वो क्या होते हैं, वो छोटे छोटे स्फेयर्स में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के स्फेयर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, और इनको क्या कहते हैं, पिनोसोम। और ये भी एक टाइप के एंडोसोम्स हैं, ठीक है, क्योंकि these are the by product of endocytosis, ठीक। अब जो मूवमेंट होती है, जो पूरा एक लंबा चैनल होता है, उसको क्या कहते हैं, पिनोसाइटोसिक चैनल। ये जो आउटर एरिया है इसको क्या कहते हैं हम, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, ठीक। ये क्या हुआ, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड क्या होता है, इन पोर्स के थ्रू, इन पोर्स के थ्रू सेल के अंदर एंटर करता है, ठीक है। एंड ये स्टेजेस है, सबसे पहले धीरे धीरे पोर्स बन के इनके अंदर इन्वेजिनेशन हुआ और धीरे धीरे इन्वेजिनेशन, इन्वेजिनेट होते होते लॉन्ग टर्मिनल या फिर चैनल बन जाता है, ठीक है। तो ये अगर हम बात करिए इनिशियल स्टेट है और ये इसका फाइनल स्टेट है, ठीक है।
नेक्स्ट अब पिनोसाइटोसिस के बाद क्या है हमारा सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन। अब सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन क्या था, हमने इससे पहले सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन किसमें पढ़ा था? सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन मतलब क्या होता है, इनमें ऑस्मोसिस के थ्रू जो आउटर एरिया, आउटर एनवायरनमेंट में फूड मटेरियल्स है, यानी कि डेड एंड डिकेइंग मटेरियल्स है, उनको क्या कहते हैं, ये अपने बॉडी में कंज्यूम करते हैं। इनका मेन न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट या फिर फूड क्या होता है, इनका अमोनियम सॉल्ट वगैरह चाहिए होते हैं, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि some protozoa absorb complex organic substances in solution, ठीक है। तो क्या कहते हैं, जो कुछ protozoa होते हैं वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को क्या कहते हैं, सॉल्यूशन के थ्रू अपनी बॉडी में, अपनी बॉडी सरफेस से क्या कहते हैं, एनगल्फ करते हैं, और इस प्रोसेस को कहते हैं ऑस्मोसिस, ठीक है। इसमें यूज कौन सा होता है, ऑस्मोसिस के प्रोसेस को यूज करते हैं, ठीक है। और इस टोटल प्रोसेस को क्या कहते हैं हम, ऑस्मोट्रॉफी। ऑस्मोट्रॉफी मतलब क्या हुआ कि ऑस्मोट्रॉफी, ट्रॉफी मतलब फूड की बात कर रहे होते हैं हम, ट्रॉफिक, ट्रॉफिक नेचर की बात कर रहे हैं, जैसे क्या कहते हैं जू ट्रॉफिक, ठीक है। तो ट्रॉफी मतलब क्या हुआ, हम फूड इनगल्फिंग की बात कर रहे हैं, एंड ऑस्मो मतलब ऑस्मोसिस, तो मतलब क्या है, फूड इनगल्फिंग या फिर फूड का क्या कहते हैं हमारा कंज्यूम करना, कंज्यूम किस किस थ्रू करते हैं, ऑस्मो मतलब ऑस्मोसिस के थ्रू करते हैं, तो इसलिए इस प्रोसेस को कहते हैं हम ऑस्मोट्रॉफी, ठीक। तो some protozoa absorb complex organic substances in solution through the body surface by the process of osmosis called osmotrophy. These protozoa are called saprozoic. मतलब those protozoa which utilizes osmosis for their nutrient require, uh, for their required nutrient fulfillment are called saprozoic, ठीक है। ये क्या करते हैं, अपने सराउंडिंग में जो फूड पार्टिकल्स है उनको क्या करते हैं, अपने क्या मेम्ब्रेन के थ्रू, अपने अपने बॉडी सरफेस के थ्रू क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक। इनका जो फूड मटेरियल होता है सेप्रोजोइक फ्रॉम नीड, इनको क्या चाहिए, क्या क्या होता है, अमोनियम सॉल्ट्स, अमाइनो एसिड्स और पेप्टोन्स। इनको ये तीन चीजें चाहिए होते हैं। फर्स्ट नॉर्मल इनका जो कंप्लीट न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट होता है वो क्या होता है, ammonium salts, amino acid and peptones, ठीक है। और ये किन पे फीडअप करते हैं, डिकेइंग एनिमल, जो एनिमल या फिर प्लांट होते हैं, फिर अदर ऑर्गेनिज्म होते हैं जो पानी में सड़ गल रहे होते हैं, ठीक है, जो वाटर में सड़ गल रहे होते हैं, तो उनके जो प्रोटीन्स फिर कार्बोहाइड्रेट्स है, उनका जो ब्रेकडाउन प्रोडक्ट है उनको कहते हैं अपनी बॉडी सरफेस में ऑस्मोसिस के थ्रू अपने बॉडी में एनगल्फ कर लेते हैं, ठीक। नेक्स्ट है हमारा ऑटोट्रॉफिक और होलोफेटिक न्यूट्रिशन। तो these are most common type of nutrition, ठीक है। तो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या होता है, सिंपल सी बात है, these are photosynthetic, ये तो किसी को बोलने की जरूरत नहीं होती कि ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। ऑटोट्रॉफिक मतलब क्या हुआ, ये फोटोसिंथेटिक, एंड इनके पास क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ प्लास्टिड, इनमें क्या होता है, प्लास्टिड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ऑटोट्रॉफिक ऑफ ऑटोट्रॉफिक और होलोफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में क्या होता है कि ये उनमें होते, उन प्रोटोजोन्स में होते हैं जो कि फोटोसिंथेटिक होता है और उनमें प्लास्टिड अवेलेबल होते हैं और क्रोमेटाफोर अवेलेबल होते हैं। तो कहते हैं phytoflagellates, phytoflagellates like euglena, euglena की बात करें, फ्लैजिलेट्स होते हैं वो फाइटो, उनमें क्या कहते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं। तो दो द phytoflagellates possesses chloroplast, Noctiluca भी होता है, ठीक है। तो क्या कहता है, the phytoflagellates possesses chloroplast and chromatophores to synthesize their food by photosynthesis, ठीक है। तो क्या कह रहे हैं हम, the phytoflagellate possesses chloroplast and chromatophores to synthesize their food by photosynthesis. Photosynthesis is the process, हमको पता है, जिनमें कहते हैं सनलाइट में फिर फोटोन के प्रेजेंस में carbon dioxide and H2 converts into glucose, ठीक है। तो ये क्या हुआ हमारा फोटोसिंथेटिक प्रोसेस होते हैं। इनमें मेजर इसका क्या है कि ये क्लोरोप्लास्ट होते हैं और इनमें क्रोमेटाफोर्स होते हैं, इनका मेजर रिक्वायरमेंट है, ठीक। Some protozoa have no chromatophores but they have chlorophyll bearing algae, ठीक है, जैसे कि जूजेंटियल है, ठीक। तो क्या है हमारा, some protozoa have no chromatophore but they have chlorophyll bearing algae, ठीक, which manufacture organic food for the host by photosynthesis. और इसके एग्जांपल क्या क्या है, स्टैंटर, थैलासिकोला एंड पैरामीशियम बर्सेरिया। तो मतलब ये क्या करते हैं, ये इनके पास खुद का प्लास्टिड नहीं होता है या फिर खुद का क्रोमेटाफोर नहीं होता है, बट जो अपने साथ के सिम्बायोटिक रिलेशनशिप वाले जो इनके साथ वो है एल्गे है, उनसे क्या कहते हैं, उनका हेल्प लेते हैं और उनके पास जो प्लास्टिड है उनका यूटिलाइज करके ये अपने लिए फूड का क्या कहते हैं, अपना फूड बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड H2 से, ठीक। तो ये these are, हम ऐसे बोल सकते हैं सिम्बायोटिक रिलेशनशिप के कारण इनमें ऑटोट्रॉफिक मोड मिलता है, otherwise they are they don't have plastid, ठीक। अब ऑटोट्रॉफिक समझ में आ गया आपको, ठीक। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं मिक्सोट्रॉफिक। अब मिक्सोट्रॉफिक हमने पहले बात करी कि जो अपना नरिशमेंट है, जो अपने न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए एक टाइम पे एक से ज्यादा मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे डिपेंडेंट रहते हैं, वो क्या कहलाते हैं, मिक्सोट्रॉफिक कहलाते हैं, ठीक। तो कहते हैं some protozoa nourishes themselves by more than one method at the same time और the different times due to change in environment, this is called mixotrophic nutrition. मतलब क्या है कि एक टाइम पे दो मेथड या फिर एक टाइम पे दो मेथड का यूज करते हैं या फिर दो मोड का यूज कर सकते हैं, या फिर एनवायरनमेंट में चेंज की वजह से वो कहते हैं डिफरेंट टाइम में भी वो इसको यूटिलाइज करते हैं, और इसको क्या कहते हैं हम, मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। और इसका कॉमन एग्जांपल क्या है, ईग्लिना ग्रासिलिस एंड पैरानेमा, ठीक। ये दोनों क्या होते हैं, सेप्रोजोइक होने के साथ साथ ऑटोट्रोफिक भी होते हैं।
तो सबसे पहला जो क्या कहते हैं हमने क्या, जो मिक्सोट्रॉफी होती है वो क्या होती है, सिम्बायोटिक मिक्सोट्रॉफी। देखिए अभी थोड़ी देर पहले हमने ऑटोट्रॉफिक में इसको भी पढ़ा है, सिम्बायोटिक मिक्सोट्रॉफी को ही पढ़ा है, ठीक है, कि उनमें क्या कहते हैं, एक जूजैंटिएले था, उन पर क्या था हमारा वो एल्गे था, और उसका क्या कहते हैं वो प्रोटोजोन्स के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में आते हैं, अपना प्लास्टिड शेयर करते हैं उस protozoa के साथ। तो सिम्बायोटिक मिक्सोट्रॉफी भी सेम है। प्रोटोजोन्स के पास क्या होता है, यूजुअली उनके पास कैपेबिलिटी नहीं होती है फोटोसिंथेसिस की, क्योंकि उनके पास क्रोमेटाफोर या फिर प्लास्टिड नहीं होता है, ठीक। तो क्या कहते हैं ये अपने सिम्बायोन्ट्स पे रिलाई करते हैं फोटोसिंथेटिक फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। और इस पर, इस प्रोसेस में क्या होता है कि जो हमारा protozoa होता है उनके पास हेटेरोट्रॉफिक या फिर other nature other mode of nutrition होते हैं, एंड जो सिम्बा जो सिम्बायोटिक सिम्बायोटिक एल्गे हैं उन पे क्या होता है हमारा प्लास्टिड होता है, फोटोसिंथेसिस करते हैं वो, और ये दोनों एक साथ मिलकर एक टाइम पे या फिर डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपना फूड क्या कहते हैं बनाते हैं विद डिफरेंट मोड्स, ठीक। और ये क्या कहते हैं, हालांकि इनमें दो टाइप के मोड मिलते हैं, बट क्योंकि ये जिसमें टू ऑर्गेनिज्म, दो ऑर्गेनिज्म एक साथ काम करते हैं, ना कि सिंगल ऑर्गेनिज्म की बात कर रहे होते हैं, तो इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं ट्रू मिक्सोट्रॉफी नहीं मान सकते। देखिए it is not, however is not true mixotrophy, क्योंकि सिंगल बॉडी की बात नहीं कर रहे होते हैं, हम दो अलग अलग डिफरेंट बॉडी की बात कर रहे होते हैं। अगर सिंगल बॉडी में मिल रही होती है तो हम बोलते हैं कि हाँ ट्रू मिक्सोट्रॉफ है, बट क्योंकि ये एक साथ एक लिविंग बीइंग होता है तो इसलिए हम इसको मिक्सोट्रॉफिक में मानते हैं, उनको मिक्सोट्रॉफी में रखते हैं, ठीक है। और इसके कॉमन एग्जांपल क्या है, फोरानिफेर सॉरी फोरामिनिफेरेंस एंड रेडियोलेरियंस। अब सिम्बायोटिक मिक्सोट्रॉफी के बाद हमारा नेक्स्ट है क्या, planktonic mixotrophy. These are truest form of mixotrophy. मतलब क्या है कि इनमें प्योर हेटेरोट्रॉफ भी होते हैं ये, और ये प्योर फोटोट्रॉफ भी होते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या है कि ये बैक्टीरिया पे फीड करते हैं। प्लांटोनिक प्लैंक्टोनिक प्रोटोजोन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, ये बैक्टीरिया पे फीड करते हैं, बट इसके अलावा ये उससे पहले क्या है, ये फोटोट्रॉफ्स मतलब इनके प्लास्टिड भी होते हैं। तो these are truest form of mixotroph, ठीक। और इनका एग्जाम्पल क्या है, डाइनोब्रायन या फिर डिनोब्रायन, डिनोब्रायन या फिर Ochromonas. These are example of planktonic mixotrophic protozoans. अब इसके बाद मिक्सोट्रॉफी में नेक्स्ट स्टेप क्या आता है कि एक होता है फोटोसिंथेसिस, ठीक है, ठीक है, एंड दूसरा क्या है प्लास्टिड एक्विजिशन। तो फर्स्ट हमारा क्या है, many coloured many coloured protist combine autotrophy with heterotrophy and therefore are mixotrophs. अब देखिए इतना सिंपल लग रहा है, उतना सिंपल है नहीं। देखिए कुछ प्रोटोजोन ऐसे होते हैं ना, there are few several protozoa होते हैं, उनमें क्या होता है कि जब लाइट होती है, यानी कि when light is present, तो क्या करते हैं ये ये शो करते हैं फोटोसिंथेसिस, ठीक। जब लाइट is absent, तो ये क्या करते हैं, ये सिंपल सिंपल हेटेरोट्रॉफिक हो जाते हैं, ठीक। तो दीज आर, हम ऐसा ही बोल सकते हैं, ये क्या होते हैं, अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट चेंज अपने फोटोसिंथेसिस को switch on and switch off करता रहता है। तो ये भी एक काइंड ऑफ क्या कहते हैं हमारे मिक्सोट्रॉफ्स है, होते हैं, ठीक है। ये और ये, ये किस पे डिपेंडेंट रहते हैं, लाइट के प्रेजेंस एंड एब्सेंस पे इनका नेचर डिपेंडेंट रहता है। नेक्स्ट क्या है हमारा प्लास्टिड एक्विजिशन वाले, ठीक है। अब प्लास्टिड एक्विजिशन क्या है कि कुछ ऐसे हमारे पास एमीबा है जैसे कि हमारा, तो इनमें क्या होता है कि इनका खुद का इनमें प्लास्टिड नहीं होता है, बट ये एल्गे बॉडी को क्या करते हैं, ये होलोजोइक होते हैं, इनका, इनके पास होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है। तो कहते हैं एल्गे बॉडी को जब कंज्यूम करता है तो ये पूरे कंप्लीट सेल को कंज्यूम करने के अलावा ये खाली उनको क्या कहते हैं, उनका खाली प्लास्टिड को उनको एक्वायर करता है, ठीक। तो जब ये प्लास्टिड को एक्वायर करता है फिर वो अपने लिए यूज करता है उस प्लास्टिड को, ताकि वो प्लास्टिड फोटोसिंथेसिस का काम कर सके उस अमीबा के लिए, ठीक है। क्योंकि ये प्रोसेस एक्वायर्ड होती है तो ये अमीबा के नेक्स्ट जनरेशन पे ट्रांसफर नहीं होती है, ये उसी जनरेशन पे रहती है, नेक्स्ट जनरेशन को फिर से उसको एक्वायर करना पड़ता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस क्या हो हमारा प्लास्टिड एक्विजिशन, ठीक है, मतलब एक्वायरिंग ऑफ प्लास्टिड, या फिर हम बात करें बोरो करता है ये एल्गल से, अपने प्रे से प्लास्टिड को, ठीक है। तो ये भी एक काइंड ऑफ मिक्सोट्रॉफी है, क्योंकि वो एक पहले से एक डिफरेंट काइंड ऑफ उनके पास मोड ऑफ न्यूट्रिशन था, बट उन्होंने क्या किया फिर प्लास्टिक को भी कंज्यूम किया, तो फिर उनके पास अब क्या है ऑटोट्रॉफी भी हो गई। और ये उन्होंने क्या कहता है एल्गल बॉडी को खाया तो ये होलो होलोफाइटिक भी हुए, सॉरी होलोजोइक भी हुए, तो ये दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन एक साथ आ गए, तो ये क्या हुए हमारे मिक्सोट्रॉफी। तो यहाँ पे हमारा मिक्सोट्रॉफी भी समझ गए हैं हम, और यहाँ पे हमारे चार काइंड ऑफ मिक्सोट्रॉफी हमने समझ गए, four there are four kind of mixotrophy हम समझ गए। नेक्स्ट क्या है हमारा parasitic mode of nutrition. Parasitic mode of nutrition मतलब क्या है, हम बात कर रहे होते हैं जो होस्ट डिपेंडेंट प्रोटोजोन्स होते हैं, होस्ट डिपेंडेंट प्रोटोजोन्स की बात कर रहे हैं जिनमें होता है वो पैरासाइट, होस्ट में डिपेंडेंट रहते हैं वो क्या होते हैं पैरासाइट्स होते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या होता है, ये पैरासाइट दो टाइप के होते हैं। हम बात अगर इन प्रोटोजोन्स की बात करें तो ये दो टाइप के होते हैं। एक तो होते हैं जो फूड रॉबर्स होते हैं, मतलब वो क्या अपने होस्ट के फूड को इन्वॉल्व, फिर अपने होस्ट के फूड पे डिपेंडेंट रहते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। एंड सेकंड इज पैथोजन, मतलब ये अपने होस्ट पे डिपेंडेंट रहते हैं, मतलब ये होस्ट की बॉडी को क्या कहते हैं कंज्यूम करते हैं। फर्स्ट फूड रॉबर्स जो कि होस्ट के फूड को कंज्यूम करते हैं, and second pathogenic, these are host की बॉडी पे कंज्यूम करते हैं, बॉडी को कंज्यूम करते हैं। तो होस्ट की बॉडी पे जो कंज्यूम करते हैं वो डिजीज कॉजिंग होते हैं, और फूड रॉबर्स यानी कि जो होस्ट के फूड पे कंज्यूम करते हैं, होस्ट के फूड कंज्यूम करते हैं, जरूरी नहीं कि वो पैथोजेनिक हो, डिजीज कॉजिंग हो।
ठीक है, तो these are the protozoans parasite causing harm to their host, usually feed upon their living tissue. मैंने वही कहा कि अपने होस्ट को खाते हैं, सिंपल सी बात है, ये होस्ट का खाना खाते हैं, फूड और होस्ट का खाना खाते हैं, और पैथोजेनिक होस्ट को खाते हैं। ठीक है, तो these are two kind of parasitic mode. ठीक, अब पैरासाइट्स कौन से कैसे कैसे होते हैं, अगर हम बात करें पैरासाइट protozoa तो वो किस किस टाइप के होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्या हमारा एक्टोपैरासाइट। एक्टो मतलब बात कर रहे होते हैं, एक्टो मतलब बाहर, एक्टोप्लाज्म की बात कर रहे होते हैं जब हम एक्टो एक्सोसाइटोसिस की बात कर रहे होते हैं, तो एक्टो मतलब क्या होता है, एक्टो मतलब बाहर, आउटर एरिया की बात कर रहे हैं। तो जब बॉडी के बाहर पैरासाइट लगा होता है, मतलब बॉडी के सरफेस पे पैरासाइट लगा होता है, तो वो क्या होता है, एक्टोपैरासाइट। ठीक है, तो एक्सटर्नल सरफेस पे अगर कोई protozoa अपने होस्ट के एक्सटर्नल सरफेस पे फीड कर रहा है तो वो क्या हुआ, एक्टोपैरासाइट। इसका एग्जांपल क्या है, हाइड्रा अमीबा या फिर हाइड्रा अमीबा हाइड्रोजेना। ठीक, ये क्या करता है, फीड करता है एक्टोडर्मल सेल्स ऑफ हाइड्रा पे। ठीक, तो एक्टोपैरासाइट समझ में आ गया। नेक्स्ट है हमारा एंडोपैरासाइट। अब एंडोपैरासाइट, अब एक्टोपैरासाइट आउटर एरिया में, एंडोपैरासाइट इंटरनल, इंटरनली सेल को क्या करता है, फिर होस्ट को क्या करता है, इफेक्ट करता है, और फिर इंटरनल अपने सेल के अंदर, होस्ट के अंदर रह के वो अपना आपको न्यूट्रिएंट रिच रखता है। ठीक है, तो these are parasites which inhabit the internal surface of their host. अब क्या कहते हैं, they may be further sub divided into following types. तो इनके कुछ टाइप्स भी होते हैं। तो सबसे पहला क्या है हमारा, parasites which dwell in lumen of alimentary canal. ठीक है, जो एलिमेंट्री कैनल के लूमेन में रहते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे होते हैं प्रोटोजोन पैरासाइट्स जो कहते हैं एलिमेंट्री कैनल के ल्यूमेन में रहते हैं। ठीक है, तो उनका एग्जांपल क्या क्या है, Entamoeba histolytica and Balantidium coli. Balantidium coli आपको याद है कि ये लार्जेस्ट क्या कहते हैं, फिर सबसे बड़ा protozoa होता है। हमने सबसे पहले वीडियो में जब हमने प्रोटोजोन्स की कैरेक्टरिस्टिक्स करी थी तो उसमें हमने बताया था। ठीक, नेक्स्ट क्या है, the parasite which reside in the mouth cavity of host. अब जो माउथ कैविटी में, होस्ट के माउथ कैविटी में रहते हैं, ठीक है, तो वो क्या हुए, वो कौन से हुए, एंटामीबा जिंजीवेलिस, एंटामीबा जिंजीवेलिस जो कि होस्ट के माउथ में रहते हैं। उसके बाद क्या आता है, the parasite which inhabit the genital tract of the host, और इसका कॉमन एग्जांपल क्या है, Trichomonas vaginalis. And then fourth क्या है हमारा, the parasite which live within the tissue of host. अब ये सेल के, फिर मतलब अब ये टिश्यू लेवल पे, अब तो टिश्यू को अटैक करने लग गया सेल के, और ये मोस्टली हमारे क्या होते हैं, पैथोजेनिक। अगर कॉमनली बात करें तो ये बहुत इनके हाई चांसेस होते हैं कि ये पैथोजेनिक हो। ठीक है, and these may enter host tissue through the skin और even from the digestive tract. और इसका सबसे कॉमन एग्जांपल है हमारा ट्राइपेनोसोमा, प्लाज्मोडियम बार्बेरिक्स, लीशमानिया। ठीक है, तो ये क्या हुआ हमारे सारे के सारे एंडोपैरासाइट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा कि हाइपर पैरासाइट। अब हाइपर पैरासाइट मतलब क्या है, protozoa which are parasitic to protozoa, मतलब protozoa के पैरासाइट्स को क्या कहते हैं हम, जो protozoa के पैरासाइट भी protozoa ही है, ठीक है, और उन पैरासाइट को क्या कहते हैं हम हाइपर पैरासाइट्स, ठीक है। कॉमन वर्ड्स हम बात कर रहे हैं, these are protozoans which parasitize the other parasitic protozoan, ठीक है। In other words these are parasite of parasites, ठीक है, सिंपल सी बात है, हाइपर पैरासाइट की बात करें। और इसका कॉमन एग्जांपल क्या है, जिलेरियला, नोजेमा, नोटाबिलिस, ठीक है, ये सारे इसका कॉमन एग्जांपल है। नेक्स्ट क्या है इसका, पैथोजेनिक पैरासाइट। अब पैथोजेनिक पैरासाइट मतलब क्या है, डिजीज कॉजिंग। पैथोजेनिक मतलब क्या है, ये पैथोजन, पैथोजन रिलीज करता है बॉडी में, ठीक है, तो मतलब क्या है, ये डिजीज कॉजिंग। अब जरूरी नहीं है कि हाइपर पैरासाइट मतलब सॉरी एंडो पैरासाइट है इसका मतलब वो पैथोजेनिक नहीं हो सकता, ऐसा कुछ नहीं। मोस्टली क्या कहते हैं, पैथोजेनिक पैरासाइट का मतलब वही होता है एक ये डिजीज कॉज करते हैं। यहाँ पे देखिए, generally the parasitic protozoa are not always pathogenic. मैंने कहा सबसे पहले यही कहा है कि जरूरी नहीं कि कोई protozoa होस्ट की बॉडी पे इन्फेस्ट, इन्फेस्ट कर रहा है इसका मतलब वो डिजीज भी कॉज कर रहा हो। पैरासाइट है, इन्फेस्ट कर रहा है तो पैरासाइट है, बट वो पैथोजेनिक हो होना या ना आना तब डिपेंड करता है, तब डिसाइड होता है जब वो डिजीज कॉज कर रहा हो, ठीक है, then causes grave disease, ठीक है। और इसके कॉमन एग्जांपल क्या क्या है, Leishmania donovani, Plasmodium vivax, Trypanosoma gambiense, ठीक है। तो ये क्या हुए हमारे पैथोजेनिक पैरासाइट protozoa, ठीक है, पैथोजेनिक पैरासाइटिक protozoa. अब हमारा नेक्स्ट क्या है, अब देखिए हमारा मोड ऑफ nutrition समझ गए, ठीक है, तो हमने क्या कहते हैं होलोजोइक मोड भी देख लिया। अब क्या है हमारा holozoic, holopoietic, pinocytosis, saprozoic, mixotrophic, parasitic, हमने सारे मोड ऑफ nutrition पढ़ लिए। अब क्या होता है कि प्रोटोजोन्स में एक यूनिक फीचर होता है, इनके कहते हैं जो लिक्विड या फिर जिनके कहते हैं वो एक्वाटिक नेचर में, जो कि जिनके कहते हैं एक्वाटिक एनवायरनमेंट में रहते हैं, इनके कहते हैं बॉडी में कंटिन्यूसली वाटर क्या कहते हैं एंटर करता रहता है ऑस्मोसिस की प्रोसेस के थ्रू, ठीक है। तो जब ये कंटिन्यूसली एंटर करता रहता है वाटर, तो क्या कहते हैं अब ये बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है कि बॉडी उसको फिर से बाहर निकाले ताकि इसको बॉडी में होम्योस्टेसिस बना रहे, मतलब क्या है वाटर बैलेंस या फिर सॉल्ट लेवल क्या है बना रहे। तो इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए कौन सा प्रोसेस यूज करती है बॉडी, ऑस्मोसिस, और ये वाटर को रेगुलेशन करता है, तो इसलिए इस प्रोसेस को क्या कहते हैं पूरा हम osmoregulation, ठीक है, ठीक। द फ्रेश वाटर प्रोटोजोन। अब देखिए osmoregulation यूज किस लिए होता है, अगर हम बात करें osmoregulation तो किस लिए यूज होता है, बैलेंसिंग For balancing salt and balancing salt and water level inside the cell body, ठीक है। तो osmoregulation इसलिए होता है कि बैलेंस करता है वो सॉल्ट एंड वाटर लेवल, ठीक है, बॉडी के अंदर, ठीक है। तो अब हम बात कर रहे होते हैं the fresh water protozoa will face a problem with excess of water that enters into the body by osmosis. Fresh water protozoa में ही ये प्रॉब्लम होती है क्योंकि आपने हाइपरटोनिक हाइपोटोनिक पता है, तो जो मरीन एनिमल होते हैं, जो मरीन प्रोटोजोन्स होते हैं, उनके सराउंडिंग का जो पानी होता है वो क्या होता है, ऑस्मोसिस के थ्रू वो एंटर नहीं करता है, ठीक है। अब क्या है, the process by which water balance, मतलब जिस प्रोसेस के थ्रू वाटर बैलेंस होता है बॉडी में, and this is called osmoregulation, ठीक है। Balancing and salt and water मतलब क्या है, इसको क्या कहते हैं होमियोस्टेसिस, ठीक है। नेक्स्ट है, in protozoan animals osmoregulation is carried out by contractile या फिर कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स। अब जब बॉडी में पानी एंटर हो जाता है तो वो पानी किसमें इकट्ठा हो जाता है, वैक्यूल्स में इकट्ठा होने लगते हैं, ठीक है। जो एक्सेस वाटर होता है वो वैक्यूल में इकट्ठा होने लगते हैं, वो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में इकट्ठा होने लगते हैं, और जैसे ही एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर हो जाता है तो फिर वो क्या कहते हैं, सेल मेम्ब्रेन पे जाके रप्चर आउट हो जाते हैं, बस्ट आउट करके उसको बाहर थ्रो कर देते हैं, ठीक है। तो the contractile vacuole will absorb excess of water in the body, then it reaches the surface and ruptures. This sends out the excess water. Okay, तो ये देखिए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल मतलब एक्चुअली में इनके प्रॉपर्टी कॉन्ट्रैक्टाइल नहीं होती है, बट ये ऐसा लगता है कि ये कॉन्ट्रैक्शन, इसमें क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्शन शो हो रहा है, तो इसलिए हम इसके कहते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स। नॉर्मल इनको अभी लेटेस्ट क्या कहते हैं, इनको ये भी कहते हैं वाटर पल्सेटिंग वेसिकल्स, ठीक है। तो इनको क्या कहते हैं, वाटर पल्सेटिंग वेसिकल्स भी कहते हैं, ठीक है। Steps in process of osmoregulation, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स थोड़ा सा हम डायग्राम के थ्रू समझ लिए तो क्या है, ये हमारा फुल वैक्यूल है, मतलब अब ये हमारा इसमें क्या है, वाटर फुल्ली लोडेड है, ठीक है, और इसके क्या है, ये रेडियल कैनल्स है, ठीक है। Pores opens and vacuole contracts, ठीक है, मतलब क्या होता है, हमारे पोर्स ओपन हो जाते हैं और वैक्यूल कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, ठीक। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वैक्यूल्स। पोर्स मतलब क्या है, सेल मेम्ब्रेन पे पोर्स ओपन हो जाते हैं, जैसे ही पोर्स ओपन हो जाते हैं तो कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, सेल का जो वो है हमारा सेल मेम्ब्रेन पे जब आ, हमारे वैक्यूल जब अटैच हो जाते हैं तो जब पोर ओपन होता है सेल मेम्ब्रेन पे तो हमारा वैक्यूल क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है, ताकि प्रेशर के थ्रू वो पानी को या फिर जो अपना मेम्ब्रेन है वो बस्ट आउट हो सके, रप्चर आउट हो सके, ठीक है। तो जैसे ही वो सेल मेम्ब्रेन पहुंचता है तो पोर्स ओपन मिलते हैं और वो वैक्यूल कॉन्ट्रैक्शन में चला जाता है। जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन होता है तो वाटर क्या होता है, यहाँ पे रप्चर हो जाता है हमारा वैक्यूल। यहाँ पे क्या होता है, रप्चरिंग, रप्चर, ठीक है, तो रप्चर हो जाता है हमारा वैक्यूल। और फिर क्या होता है, हमारा वैक्यूल, वैक्यूल क्या होता है, फिर से एम्प्टी हो जाता है और देन पोर फिर से बंद हो जाता है और vacuole back to their normal state. और यहाँ पे क्या होता है, एब्जॉर्ब, एब्जॉर्बिंग वाटर, ठीक है, एब्जॉर्ब करता है वाटर और फिर से वो बॉडी में चला जाता है, फिर से जो एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर है उसको फिर से एब्जॉर्ब करता है और वापस फुल होता है, फिर वापस से वही चेन रिएक्शन चलता रहता है। और इस प्रोसेस को कहते हैं हम osmoregulation, मतलब वाटर बैलेंसिंग। ठीक हो गया। तो यहाँ, यहाँ पे हमने थोड़ा सा osmoregulation को भी समझ लिया। तो इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट होता है कि मोड ऑफ nutrition भी पढ़ लिया हमने और osmoregulation भी पढ़ लिया। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में हम करेंगे रिप्रोडक्शन ऑफ protozoa. ठीक है, तो अगर आपने अभी तक हमारा जूलॉजी के सेकंड पेपर की क्लासेस के वीडियोस नहीं देखी है, लेक्चर नहीं पढ़े हैं, तो आप जाइए हमारा वेबसाइट Qtricks डॉट इन पे चेकआउट कीजिए। आपको अगर प्रणय टेन का यूज़ करते हैं तो आपको एक एक्स्ट्रा टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। ठीक है, जूलॉजी के सारे कोर्सेज पे। जूलॉजी के अलावा botany, chemistry, math, physics, commerce के क्लासेस भी हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है। Please go and check out our website. ठीक है, तो चलिए, थैंक यू एंड टाटा।